चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ की बात करने वाले हैं। वीडियो सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो, को स्किप ना करें। बहुत ही लंबे समय से छात्र छात्राएं इंतजार कर रहे थे कि UG PG private exam form कब आएंगे। जी दोस्तों, इन सभी छात्र छात्राओं का इंतजार खत्म हो चुका है और यहाँ पर चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ ने यूजी पीजी जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, जो फर्स्ट ईयर में अप्लाई करना चाहते हैं, उनके लिए एग्ज़ाम फॉर्म को खोल दिया है, ओपन कर दिया है और उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर फॉर्म आ चुके हैं। तो आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिस है चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ की तरफ से। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की वार्षिक प्रणाली के अंतर्गत संचालित बीए, बीकॉम तथा एमए एमकॉम प्रथम वर्ष प्रयोगात्मक विषय को छोड़ करके व्यक्तिगत पाठ्यक्रमों केवल नवीन नवीन पंजीकरण सत्र 2022 और 23 की परीक्षाएं शीघ्र करवाई जानी प्रस्तावित है। तो बीए, बीकॉम तथा एमए एमकॉम प्रथम वर्ष प्रयोगात्मक विषय को छोड़कर के व्यक्तिगत पाठ्यक्रमों केवल नवीन पंजीकरण सत्र 2022 और 23 परीक्षा फॉर्म विश्वविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय की वेबसाइट का निम्नलिखित तिथियों के अनुसार ऑनलाइन भरे जाएंगे। आपको बता दूं, जो ऑनलाइन आपके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं वो कल से ऑनलाइन पोर्टल पर अपलोड हो जाएंगे और वहां से आप जो है अपने फॉर्म को भर सकते हैं। उसके साथ में आपकी जो लास्ट डेट है वो 31 जनवरी 2023 रखी गई है। इसके बीच में आप सभी अपने फर्स्ट ईयर के यानी प्रथम वर्ष के प्राइवेट फॉर्म भर करके कॉलेज में जमा कराना सुनिश्चित करेंगे। आगे वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने एग्जाम फॉर्म को कैसे भरने वाले हैं। उसके साथ ही नीचे आप देख सकते हैं कुछ महत्वपूर्ण टिप्स भी दिए गए हैं, इनको अच्छे से रीड कर ले। साथ में आपको बता दूं कि जिसने UPBOARD या फिर चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से कोई डिप्लोमा या कोई डिग्री की है और वो एम ए एम कॉम या फिर बी ए बी कॉम में एडमिशन लेना चाहता है तो उसके लिए माइग्रेशन की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने अदर यूनिवर्सिटी या अदर बोर्ड से आपने ट्वेल्थ की है, आप बी ए बी कॉम या फिर एम ए एम कॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको माइग्रेशन लगाना अनिवार्य होगा। तो आप जो है जल्द से जल्द अपने माइग्रेशन को तैयार करा लें। अगर आपने तैयार नहीं किया है उसके बाद ही अपने फॉर्म को भरे और फॉर्म के साथ में माइग्रेशन लगा करके अपने कॉलेज में सबमिट करें। उसके साथ ही अगर आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं तो आपको मूल निवास प्रमाण पत्र भी और जाति प्रमाण पत्र भी संलग्न करना अनिवार्य होगा। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप सामान्य कैटेगरी में इंक्लूड किया जाएंगे, वहाँ से अपने फॉर्म को भर सकते हैं। अब आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट www.ccsuniversity.ac.in पर जाना है या www.ccsuweb.in पर चले जाना है, या फिर आप नीचे देख सकते हो यहाँ पर यूआरएल दिया गया है H T T P double dot double slash C C S U dot A I M S E R P dot co dot in slash web dot registration slash student exam for form private, इस पर आप चले जाना है डायरेक्ट। ये कॉपी आप लिंक भी कर सकते हो, इसको कॉपी कर करके आप अपने ब्राउज़र में पेस्ट करके डायरेक्ट आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर चले जाते हो, या फिर आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाना है। इसका लिंक हम अपने टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे। तो उसके बाद आपको इस प्रकार से नीचे इंटरफेस दिखाई देगा। इस प्रकार से सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आपको ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, कुछ सटीक जानकारी आपको देनी है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके पास होगा, जो आपने फॉर्म में पासवर्ड बनाया है वही आपका पासवर्ड रहेगा, और आपका लॉगिन आईडी, आपकी ईमेल आईडी, या फिर आप अपने हिसाब से अपनी लॉगिन आईडी क्रिएट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन भरने में आपने अपना नाम, मिडल नेम और अपनी ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और डेट ऑफ बर्थ, ये आपको सटीक जानकारी के साथ में देना है और एक अपना पासवर्ड सेट करना है और उसके बाद रजिस्टर क्लिक पर क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन होने पर आप जो है पहले पेज पर चले जाओगे, जो आप यहाँ साइड में देख सकते हो साइन इन बना हुआ है, यहाँ पर चले जाओगे। आपको इधर ईमेल आईडी डालना है और नीचे अपना पासवर्ड डालना है और कैप्चा फिल करना है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करते हो तो उस प्रकार से आपको अपना फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल जो भी मांगी है वो आपको यहाँ पर डालनी है। उसके साथ में अपना एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो और अपना सिग्नेचर भी अपलोड करना अनिवार्य होगा। उसके साथ में ये कुछ जानकारी मांगेगा कि आप उत्तर प्रदेश के निवासी है या नहीं है। अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी है तो आपको उत्तर प्रदेश चयन करना होगा और उसके आगे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपना जो है वो अटैच करना होगा और आपको आधार नंबर भी डालना अनिवार्य होगा। ये सब डिटेल डालने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हो तो उस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। वहाँ पर आपको टेंथ और ट्वेल्थ की कंप्लीट जानकारी आपको देनी होगी। उसके साथ ही आपको टेंथ और ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट को अपलोड करना अनिवार्य होगा। उसके बाद कंप्लीट डिटेल डालने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद यूज़र यूज़रों को यानी कि स्टूडेंट्स को विषय सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो आपको यहाँ पर अपने विषय सेलेक्ट करने होंगे। इसके लिए आपको कोई भी तीन सब्जेक्ट चूज़ करने होंगे। तीन सब्जेक्ट जो आप चूज़ करोगे वही आपका द्वितीय और तृतीय वर्ष में सेम रहेगा। इसके साथ में तीन सब्जेक्ट लेने के बाद आपको फाउंडेशन और क्वालिफाइंग में से आपको चयन करना होगा, जो आपके लिए कंपलसरी रहेगा। जैसे ही आप ये सब चूज़ कर लेते हो तो उसके बाद आपको सेव करना होगा। सेव करने के बाद आपको सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद आपको पेमेंट के लिए बोला जाएगा, तो आप अपनी पेमेंट को जो है ऑनलाइन कर सकते हैं।
पेमेंट करने से पहले आप अपने फॉर्म को अपडेट कर सकते हैं। कोई भी अगर लगता है कि आपको कोई मिस्टेक हो चुकी है तो आप अपने फॉर्म को दोबारा से अपडेट कर ले। पेमेंट करने के बाद फॉर्म में कोई भी करेक्शन नहीं होगा। जैसे ही फॉर्म सक्सेसफुल हो जाता है तो आपको अपने परीक्षा फॉर्म डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा, तो अपने परीक्षा फॉर्म को डाउनलोड कर ले। यदि परीक्षा फॉर्म को फिल करते समय यूजर को कोई भी समस्या आ रही है तो आप हेल्प डेस्क टीम से या ईमेल नंबर से जो स्क्रीन पर दिए गए हैं इनसे संपर्क कर सकते हैं, या फिर हमारे वीडियो पर कमेंट करके हमारे टेलीग्राम या फिर इंस्टा पर हमें फॉलो करके वहाँ पर भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है, आपको कोई परेशानी आ रही है तो हमें याद कर ले, हम आपकी सोल्व प्रॉब्लम को ज़रूर करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, साथ में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले। उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। तो मिलते हैं कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।